जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhasu GK GS trick में। मैं संदीप शर्मा। तो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए फिर से mission group D special science लाया फ्रेंड्स, अगर आप railway, bank, SSC, MTS, air force, navy इत्यादि की तैयारी करते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो फ्रेंड्स, हम लोग आज देखेंगे आर पार 25 एमसीक्यू प्रैक्टिस सेट नंबर 21। तो फ्रेंड्स, इसके पहले 20 प्रैक्टिस सेट हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं प्रीवियस ईयर आज का पहला क्वेश्चन के साथ। कोयला में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? तो फ्रेंड्स, आपको हर प्रश्न के लिए पाँच सेकेंड का समय दिया जाएगा फ्रेंड्स आपको आंसर देने के लिए। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, कार्बन होता है। कोयला में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? तो कार्बन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तरल पदार्थ का घनत्व गर्म करने पर क्या होता है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कम हो जाता है। जब तरल पदार्थ को गर्म करते हैं तो उसका घनत्व कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिकीय रिएक्टर में इनमें से कौन ईंधन का काम करता है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यूरेनियम जो है नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन का काम करता है, यूरेनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका option number C, carbon dioxide green house gas है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेमीकंडक्टर का एक उदाहरण है, यानी इनमें से कौन जो है सेमीकंडक्टर का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जर्मेनियम जो है सेमीकंडक्टर का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांजिस्टर के संची संविचरण में किस वस्तु का प्रयोग होता है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सिलिकॉन का प्रयोग होता है ट्रांजिस्टर के संविचरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गैस उच्चतम ऊष्मीय मान रखती है? यानी इनमें से कौन सी गैस जो है उच्चतम ऊष्मीय मान रखती है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, भाप अंगार गैस, जो सबसे ज़्यादा ये गैस जो है उच्चतम ऊष्मीय मान रखती है, भाप अंगार गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्लेग यह नाम किससे दिया जाता है? यानी स्ले नाम जो है स्लेग किसे, इनमें से किसे नाम दिया जाता है स्लेग? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, गलित कैल्शियम सिलिकेट को आपको स्लेग नाम दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस्पात या आयरन वस्तुओं में जिंक के पतली परत का लेप का नाम क्या है? यानी जो इस्पात के या आयरन में जिंक की पतली परत चढ़ी रहती है उसको क्या बोलते हैं? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यशद लेपन, जिसको जस्तीकरण बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोडियम पंप का कार्य कहाँ होता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, हृदय की धड़कन में सोडियम पंप का कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सागों में सबसे अधिक पाए जाने वाला तत्व, यानी सागो यानी साग जो है, जो सब्जी है साग, इसमें कौन सा तत्व सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, लोहा जो है सागों में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व है लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलियो का कारण क्या है? यानी इनमें से कौन जो है पोलियो का कारण है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, वायरस जो है पोलियो का कारण है, यानी पोलियो वायरस बीमार वायरस का बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेनियल सेल में प्रयुक्त इलेक्ट्रोलाइट होता है, यानी क्या होता है? डेनियल सेल में प्रयुक्त जो इलेक्ट्रोलाइट होता है उसमें क्या होता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका option number A, copper sulphate. Copper sulphate होता है डेनियल सेल में electrolyte. Next question, flash lamp और लेसर में किस गैस का उपयोग होता है? फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जीनॉन का प्रयोग होता है। फ्लैश लैंप और लेजर गैसों में जीनॉन गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेड पेंसिल में होता है क्या? यानी लेड पेंसिल में जो होता है उसको क्या बोलते हैं? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ग्रेफाइट बोलते हैं। लेड पेंसिल में होता है ग्रेफाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, तारों से आती रोशनी से उनकी डैश डैश का पता लगता है। जब तारों से रोशनी आती है तो किसका पता लगता है इनमें से? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, तापमान का पता लगता है। जब तारों से रोशनी से उनकी तापमान का पता लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक चुंबक के अंदर चुंबकीय बल रेखा की दिशा हो, होती है, यानी किस दिशा में होती है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव में होती है एक चुंबकीय के अंदर चुंबकीय बल रेखा की दिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गलसुआ ए वायरस रोग है। गलसुआ एक वायरस रोग है जिससे डैश डैश में सूजन होता है, यानी किसमें सूजन होता है? जब गलसुआ होगा तो किसमें सूजन होगा इनमें से? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, पैराटिड में ग्रंथि में गलसुआ होगा तो इसमें सूजन होगा पैराटिड ग्रंथि में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न निम्न में से वह कौन सा गुण है जिससे धातु पर खिंचाव शक्ति लगाई जाती है तो वह नहीं टूटती है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका option number C, tenacity. Tenacity जो है जिसे धातु पर खिंचाव शक्ति लगाई जाती है वह नहीं टूटती है, जिसको टेनासिटी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैसीय माध्यम में ध्वनि का संचरण किस रूप में होता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अनुलंब के तरंग के बीच होता है। गैसीय माध्यम में ध्वनि की संचरण अनुलंब तरंग के बीच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पंखे में हमेशा डैश डैश होता है, यानी इनमें से कौन जो है एक पंखे में हमेशा के लिए रहता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ब्लेड जो होता है पंखे में हमेशा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी की टोटी के लिए वाशर बनाने में प्रयुक्त पदार्थ कौन सा होता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, दोनों होता है, रबर भी होता है और लेदर से। पानी की टोटी में वाशर बनाने में प्रयुक्त किया जाता है रबर और लेदर दोनों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस धातु को किरोसिन तेल में रखा जाता है? फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सोडियम को किरोसिन तेल के अंदर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एपीकल्चर में किसका अध्ययन होता है? फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, मधुमक्खी का अध्ययन होता है एपीकल्चर में। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, आज का अंतिम क्वेश्चन है, एक कॉम्पैक्ट डिस्क में किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है? यानी इनमें से कौन जो है कॉम्पैक्ट डिस्क में एक तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, लेसर का प्रयोग किया जाता है कॉम्पैक्ट डिस्क में। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में इससे भी धांसू क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।